ओम श्री परमात्मने नमः। मैं प्रोफेसर हरि हृदय अवस्थी आप सभी का Awasthi's Ayurveda anatomy yoga and spirituality channel पर हार्दिक स्वागत करता हूँ। प्राथमिक विद्यालय जंगमपुर के दो विद्यार्थी आए हुए हैं। शाम का पाँच बजा है और ये कुछ ज्ञान प्राप्त करने आए हैं, तो इनको मैं पंचतंत्र की कहानी गवैया गधा ये कहानी सुनाने चल रहा हूँ। और ये कहानी है एक गांव की, जहाँ पर जो है किसान थे, खेत था और बहुत से जानवर थे, जिनमें एक गधा भी था और उसकी मित्रता जो है जो है एक सियार से। तो गधे और सियार ये दो मित्र थे। तो गधे और सियार दो मित्र थे और वो जो है घूमने साथ साथ निकलते थे, दोस्ती बढ़ी हुई थी और रात में भी घूमने लगे। और रात में उनको ये मौका लगा कि खेत खाली रहते थे और जो फसल थी तो उस टाइम ककड़ी की फसल थी, तो वो ककड़ियाँ खा के पेट भरते थे और उन ककड़ियाँ उन्हें बहुत अच्छी लगती थी। तो जब वो ककड़ियाँ खाने लगे तो ऐसा वो प्रतिदिन करने लगे, क्योंकि जो है दिन में तो लोग बाग देखते थे तो उन्हें मार का डर रहता था कि कहीं कोई मारने लगेगा, जो मालिक है उसके खेत में घुसेंगे तो तो वो रात को ही निकलते थे और जो है किसी न किसी के खेत में पहुंचकर और ककड़ी खा जाते थे। तो उनका ये रोज़ का क्रम चल रहा था और वो ककड़ियाँ खा खा के मोटे और तगड़े हो गए थे। तो एक रात की बात थी कि चांद जो है पूरा पूर्णिमा का चांद था, पूरा निकला हुआ था, चारों तरफ दूधिया सफ़ेदी थी और जो है रोशनी ही रोशनी थी। तो उस समय पर जो है गधे ने कहा सियार से कि हे मित्र देखो, चांद हंस रहा है और कितना अच्छा लग रहा है, मेरा गाना गाने का मन कर रहा है, मैं गाना गाऊंगा। तो सियार ने कहा देखो भाई, इस टाइम तुम गाना नहीं गाना, क्योंकि खेत में हम लोग ककड़ी खा रहे हैं और तुम इस टाइम गाना गाओगे तो अभी खेत का मालिक आ जाएगा और वो जान जाएगा कि हम लोग चोरी से जो है ककड़ियाँ खाते हैं और वो हम लोग को बहुत मारेगा और जो है इस टाइम गाना गाना उचित नहीं है। लेकिन गधे ने कहा नहीं, मैं बहुत अच्छा गाना गाता हूँ और तुमको गाना नहीं आता, मेरा सुरीला कंठ है, तुम मेरे से ईर्ष्या करते हो इसलिए तुम मना कर रहे हो। उसने समझाया कि ऐसी बात नहीं है, चलो मैं गाना नहीं गा पाता, लेकिन तुम गाना गाओगे तो लोग जग जाएंगे और वो फिर यहाँ आएंगे और रोज़ हम लोग किसी न किसी खेत को खाते हैं तो किसान लोग परेशान तो होंगे ही, वो समझ रहे होंगे कोई जो है चोरी से खा जाता है तो उसे पकड़ना चाहते होंगे, तो और तुम जो है गाना गा के तो और उनको बुला लोगे।
तो फिर पकड़े जाएँगे और पकड़े जाएँगे तो फिर निश्चित मार पड़ेगी। तो इस समय गाना गाना उचित नहीं है, तुम मान जाओ बात को। तो गधा नहीं माना, कहने लगा मैं बहुत अच्छा गाना गाता हूँ और तुम मेरे से ईर्ष्या करते हो और जो है मैं तो गाना गाऊंगा। वो अपनी जिद पे अड़ गया। तब सियार ने कहा देखो भाई, अगर तुम नहीं मान रहे हो तो जो है मैं खेत से बाहर चला जाता हूँ, उसके बाद तुम गाना गा लेना। तो जिस खेत में वो चर रहे थे, ककड़ियाँ खा रहे थे, तो सियार दौड़ करके खेत से बाहर चला गया और जो है गधा चाँद की तरफ मुंह करके जो है रेंकने लगा। और एक बार जो है उसने बोला, फिर दो बार बोला, फिर तीन बार बोला, ऐसे कस कस के रेंकने लगा। और जब वो बहुत तेज़ी तेज़ी से रेंक रहा था, यानी वो समझ रहा था मैं गा रहा हूँ, लेकिन गधा तो रेंकता है, तो उसकी आवाज़ से पास के लोग जो खेत के पास जिनके मकान थे वो लोग जाग गए और वो दौड़े हुए आए कि खेत में कोई ना कोई है। तो वो दौड़ते हुए आए और उन्होंने देखा कि खेत में गधा है खड़ा है और ककड़ियों के जो बेलें हैं वो उजड़ी हुई हैं। तो वो दौड़ के डंडे लेके आए थे, तो दौड़ के आए क्योंकि वो चोर को पकड़ना चाह रहे थे। तो गधे को के पास पहुँचे और गधे को मारने लगे, क्योंकि वो जान गए कि यही गधा जो है रोज़ हम लोग के खेतों में ककड़ियों को खा जाता है और उन्हें वो ककड़ी बेचने के लिए उन्होंने लगाई थी। तो रोज़ जो है उनकी ककड़ियों का नुकसान हो रहा था। तो उन्होंने जो है उसकी बहुत पिटाई की और लाठियों से पीटा, और लाठियों से पीटा तो वो अधमरा हो गया और गिर पड़ा गधा। गधे को बहुत चोट लगी और उन्होंने उस गले के गधे में एक बहुत बड़ा ऊखल बांध दिया, समझ रहे, ऊखल बांध दिया और उसको अधमरा और मरा हुआ समझ के छोड़ के फिर चले गए सोने। फिर थोड़ी देर में गधे को होश आया और वो भी लड़खड़ाता हुआ, मार खाया हुआ, खून खच्चर हुआ हुआ खेत से बाहर आया। सियार उसका उसका मित्र इंतजार कर रहा था। कहने लगा भाई देख लिया, मैं तुमसे कह रहा था गाना ना गाओ और गलत समय पे तुमने गाना गाया, ये गाने का वक्त नहीं था। समय के ऊपर बोला जाता है, गलत समय पर बोलोगे, गलत समय पे गाना गाओगे तो उसका नुकसान उठाना ही पड़ता है, और तुम नहीं माने तो और गाना गाओगे। तो सियार ने चढ़ाया तो गधे ने कहा हे मित्र, अब मैं बहुत लज्जित हूँ और मैं बहुत दुखी हूँ, कृपया मेरा ज़्यादा मजाक ना उड़ाओ। और फिर दोनों में मित्रता हो गई और वो आगे बढ़ गए। तो बच्चों, ये जो कहानी पंचतंत्र की है, वो ये शिक्षा देती है कि आपको कब बोलना है, कब नहीं बोलना है, कब गाना गाना है, मनोरंजन करना है, कब नहीं करना है। अब स्कूल में जब तक टीचर ना कहें तब तक तुम गाना गाने लगो। पढ़ाई के टाइम, लिखने के टाइम, सीखने के टाइम तो जो काम है वही करेंगे ना। तो हर चीज़ का एक समय होता है और जो है स्कूल में एक घंटा भी निश्चित किया गया है और जिस घंटे में मनोरंजन, खेल कूद और ये वाले कार्यक्रम रहते हैं, उसी टाइम गाने का या और भी मनोरंजन के कार्य कर सकते हैं, लेकिन हर पीरियड में तो नहीं कर सकते ना। अगर हर पीरियड में करोगे, चाहे आप जितना गाना अच्छा गा लेते हो, तो फिर आपको टीचर की डांट पड़ेगी और टीचर आपको जो है अच्छा नहीं समझेंगे, गुड बॉय नहीं समझेंगे कि कहना नहीं मानता। तो एक समय होता है कि किस समय आपको मनोरंजन करना है, किस टाइम गाना गाना है, किस टाइम पढ़ाई करनी है, किस टाइम खेलना है। तो समय के ऊपर ही कार्य किया जाता है और तब वही कार्य अच्छा लगता है। तो ये जो है, इस कहानी से एक तो शिक्षा ये मिली कि समय पर काम करना चाहिए और मूर्ख मनुष्य का साथ नहीं करना चाहिए। जैसे सियार ने तुरंत साथ छोड़ दिया था तो क्योंकि वो मूर्खता कर रहा था। और जो झूठा गर्व करता हो, क्योंकि गधे ने झूठा गर्व किया, उसको कोई गाना आता थोड़ा नहीं था, तो झूठा गर्व करे, और जो झूठा गर्व करता है और तो उसको हानि भी उठानी पड़ती है। तो गधे ने झूठा गर्व किया कि मुझे गाना बहुत अच्छा आता है, तो उसे हानि उठानी पड़ी। बोलने के पहले समय और कुछ समय का विचार कर लेना चाहिए कि कब बोलना है, कब चुप रहना है। चालाक आदमी बलवान को भी मूर्ख बना देता है, एक ये भी इसमें शिक्षा मिलती है। तो देखिए, जो सियार होता है वो कमज़ोर होता है इतना, लेकिन चालाक बहुत होता है। और गधे को अपने वो बहुत बल का ज्ञान था, तो वो तो अपनी चालाकी से धीरे से खेत से निकल गया, अपने को बचा ले गया। और मूर्ख गधा था, वो गाना गाने के चक्कर में मार खाया, अधमरा हो गया। तो ये कहानी से शिक्षा मिली। अब एक एक बच्चा यहाँ पर आएगा और वो ये बताएगा कि इस कहानी से क्या शिक्षा मिली। कि अब कौन आएगा, एक जना आइए। पहले आप ये बताइए, रुकिए ज़रा आपकी तरफ कैमरा करूं और पास आइए। हाँ, अब बताइए, क्या नाम है आपका?
अभिषेक।
तो आपको ये कहानी अच्छी लगी?
हम्म।
गवैया गधा, तो आपने क्या इससे सीखा?
से कभी मूर्ख लोग से दोस्ती नहीं करना चाहिए।
और?
और वो झूठा बोलना नहीं चाहिए।
हाँ, और गाना हर टाइम गाना चाहिए कि समय पर?
समय पर।
हाँ, तो मनोरंजन तो समय पर करोगे और बाकी पढ़ाई के टाइम पढ़ाई कि नहीं, कि हर टाइम मनोरंजन?
हम्म। नहीं।
वेरी गुड अब आप जाके बैठ जाइए। अब दूसरे आएँगे। आइए। क्या नाम है आपका?
दीपक।
दीपक जी, आपको ये कहानी अच्छी लगी?
हाँ।
तो इस कहानी में आपने क्या सीखा?
मूर्ख लोग से दुश्मनी ना करना चाहिए।
हाँ और गाना कब गाओगे, कब नहीं गाओगे?
समय पे।
समय पे। जब मनोरंजन का पीरियड हो, तब करेंगे, और वरना क्लास में जो है शांति से पढ़ेंगे, लिखेंगे, हर टाइम थोड़ा गाना गाएँगे।
नहीं।
क्या हर टाइम गाना गाओगे?
नहीं।
पढ़ाई के लिखाई के टाइम, पढ़ाई लिखाई, काम के समय काम, और जब मनोरंजन का पीरियड होगा, तब मनोरंजन के पीरियड पे मनोरंजन, है ना खेल कूद के पीरियड पे ये कर सकते हैं। तो वो और का इस कहानी से आपने क्या सीखा? कहानी आपको अच्छी लगी?
हाँ।
तो कुछ शिक्षा मिल रही है आपको? अच्छा लगता है?
हाँ।
चलिए बैठिए अपनी जगह पे। तो मैं आप सभी का पुनः हार्दिक Awasthi's Ayurveda Yoga and spirituality channel पर जो लोग आज नए जुड़े हैं, नए देख रहे हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, इन वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, जिससे कि ये अन्य विद्यार्थियों तक भी पहुंच सकें और उनको भी ये पंचतंत्र की कहानियों से शिक्षा मिले, अन्य अध्यापकों के पास पहुँचें ये ये वीडियो, जिससे कि वो भी इन वीडियो को अपने छात्रों तक पहुँचा सकेंगे और ये ज्ञान जो निःशुल्क निस्वार्थ ज्ञान है वो सब तक पहुँचेगा। और आज का दिन से नवरात्र चालू हैं और माँ दुर्गा आप सभी को सुख और धन, संपदा और स्वास्थ्य प्रदान करें, ऐसी मेरी जो है इच्छा है उनसे कि वो आप सभी को आशीर्वाद दें और आप सबकी सभी मनोकामना माँ दुर्गा पूरी करें। और इसी के साथ आप सभी ने समय दिया, उसके लिए धन्यवाद, शुक्रिया।